अब हम लोग पढ़ेंगे चैप्टर चार, जिसका नाम है घन और घनमूल। ठीक है, घन को इंग्लिश में क्यूब बोलते हैं और घनमूल को इंग्लिश में क्यूब रूट बोलते हैं। तो इससे पहले हम लोग चैप्टर वन, चैप्टर दो और चैप्टर तीन पढ़ चुके हैं। अब हम लोग चैप्टर चार पढ़ेंगे। ठीक है, इस चैप्टर में दो एक्सरसाइज दिया हुआ है, तो उस एक्सरसाइज में जितने भी सवाल है उन सभी सवालों को बनाने से पहले घन और घनमूल के जितने भी कॉन्सेप्ट होते हैं उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। ठीक है, अगर कॉन्सेप्ट पता है तो जो भी सवाल दिया हुआ रहता है उसको हम बहुत ही आसानी से बना लेते हैं। तो पहले हम लोग कॉन्सेप्ट को पढ़ते हैं, ठीक है, कि घन क्या होता है, घनमूल क्या होता है। देखिए, घन और घनमूल दो अलग अलग टॉपिक है। घन अलग होता है, घनमूल अलग होता है। तो एक्सरसाइज, इसका जो फर्स्ट एक्सरसाइज है उसमें घन के बारे में दिया हुआ है और अगला जो एक्सरसाइज है उसमें घनमूल के बारे में दिया हुआ है। तो पहले हम लोग घन के बारे में पढ़ते हैं कि घन क्या होता है। यहाँ देखिए, जो भी कॉन्सेप्ट है हम यहाँ पे लिख लिए हैं। घन और घनमूल ये चैप्टर का नाम है, जिसे इंग्लिश में क्यूब एंड क्यूब रूट कहते हैं। चैप्टर चार है। तो पहले हम लोग पढ़ेंगे घन के बारे में। देखिए, घन घन क्या होता है इसको समझिए। किसी संख्या को तीन बार गुना करने पर प्राप्त गुणनफल ही उस संख्या का घन कहलाता है। ये परिभाषा क्या कहती है इसको समझिए आप। जैसे देखिए, दो एक संख्या है, अगर इस संख्या को तीन बार गुना कर दिया जाए, इसी संख्या से तीन बार गुना कर दिया जाए तो प्राप्त गुणनफल, इसका गुणनफल कितना आएगा? तो देखिए, दो दूनी का चार और चार दूनी का आठ। इस संख्या को दो को अगर हम तीन बार इसी संख्या से गुना करेंगे तो गुणनफल आया आठ। तो आठ क्या है? आठ घन है। ये किसका घन है? तो दो का। ठीक है, यानी कि दो का घन आठ होगा। तो वही परिभाषा में यहाँ पे कहता है कि किसी संख्या को तीन बार गुना करने पर, कोई एक संख्या है, मान लीजिए कि संख्या पाँच है, ठीक है, और इसी संख्या को तीन बार गुना कर दीजिए तो पाँच गुना पाँच गुना पाँच। देखिए, इसी संख्या को तीन बार गुना कर दिए तो इसका गुणनफल, इसका गुणनफल कितना आएगा? तो पाँच पचे पच्चीस और पच्चीस पचे एक सौ पच्चीस। तो देखिए, इस संख्या को तीन बार हम गुना किए तो गुणनफल आया एक सौ पच्चीस। तो यही एक सौ पच्चीस घन कहलाता है। ठीक है, ये किसका घन है? तो पाँच का, इस संख्या का ये घन है। तो आप समझ गए कि क्या लिखा हुआ है, किसी संख्या को तीन बार गुना करने पर प्राप्त गुणनफल ही उस संख्या का घन कहलाता है। यहाँ देखिए, उदाहरण के रूप में हम आपको दिए हैं, जैसे एक एक संख्या है, ठीक है, और इसी संख्या को देखिए हम तीन बार गुना किए, एक को तीन बार गुना किए तो इसका गुणनफल एक आया, यानी कि इस संख्या का घन कितना होगा? एक होगा। देखिए, एक का घन एक होगा।
क्योंकि इस संख्या को जब हम तीन बार गुना किए तो इसका गुणनफल एक आया, ठीक है। फिर देखिए एक संख्या हम दो लिए और इसी संख्या को हम तीन बार गुना किए, देखिए दो गुना दो गुना दो, एक दो तीन बार गुना किए तो इसका गुणनफल कितना आया, आठ आया, यानी कि इस संख्या का घन है आठ। देखिए दो का घन आठ होता है। एक और उदाहरण देते हैं, जैसे देखिए एक हम संख्या ले लेते हैं तीन, तीन का घन कितना होगा, तो घन हम आपको बताए कि कोई भी संख्या हो अगर उस संख्या को तीन बार गुना कर दिया जाए तो जो गुणनफल आएगा वो इस संख्या का घन कहलाता है। तो तीन का घन निकालना है तो तीन को तीन बार गुना कर दीजिए, तो तीन तिया नौ और नौ तिया सत्ताईस, तो सत्ताईस घन है। ये किसका घन है, तीन का। तो आप समझ गए कि घन किसे कहते हैं। अब अगला कॉन्सेप्ट देखिए, यहाँ पे लिखे हैं परिपूर्ण घन संख्याएं, ठीक है, जिसे इंग्लिश में कहते हैं परफेक्ट क्यूब नंबर्स। ये क्या होता है, तो किसी धन पूर्णांक को परिपूर्ण घन संख्याएं तभी कहा जाता है जब वह किसी धन पूर्णांक का घन होता है। जैसे देखिए उदाहरण में एक, एक क्या है, तो एक घन संख्या है। आठ, आठ भी क्या है, तो परिपूर्ण घन संख्याएं हैं। सत्ताईस भी घन संख्याएं हैं। चौंसठ भी परिपूर्ण घन है। इसको हम आपको समझाते हैं। देखिए हम लिखे हैं कि एक, आठ, सत्ताईस, चौंसठ आदि, मतलब और भी संख्याएं हो सकती है, आदि परिपूर्ण घन संख्याएं कहलाती है। यहाँ देखिए कौन संख्या परिपूर्ण घन है, ठीक है, परिपूर्ण घन संख्या को पहचानने का नियम बता रहे हैं। जैसे देखिए एक है तो एक परिपूर्ण घन है, एक को हम लिख सकते हैं एक गुना एक गुना एक, ठीक है। तो एक को तीन बार गुना के रूप में लिखिए, चाहे एक का पावर तीन लिख दीजिए। तो देखिए एक का घन है तो ये परिपूर्ण घन संख्या है। फिर देखिए फिर आपको आठ लेते हैं तो आठ को हम लिख सकते हैं दो गुना दो गुना दो, एक ही संख्या को तीन बार गुना के रूप में इसको हम लिख सकते हैं, यानी कि इसको हम लिखेंगे दो का घन। दो को तीन बार गुना के रूप में लिखिए, चाहे तीन का घात तीन लिखिए, दो का घात तीन लिखिए, ठीक है। तो ये भी आपका परिपूर्ण घन है। फिर देखिए सत्ताईस है तो सत्ताईस को हम लिख सकते हैं तीन गुना तीन गुना तीन, ठीक है। तो तीन तीन बार गुना के रूप में है तो इसको हम लिखेंगे तीन का घात तीन। तो देखिए तीन का घात तीन है, यानी कि ये भी परिपूर्ण घन संख्याएं हैं। अब आपसे कोई पूछेगा कि बताइए सोलह परिपूर्ण घन है कि नहीं, तो देखिए इसका हम अभाज्य गुणनखंड करेंगे। तो अभाज्य गुणनखंड करेंगे तो देखिए चार गुना चार, ठीक है। अब चार है तो इसको दो गुना दो लिख सकते हैं, फिर चार है तो इसको दो गुना दो लिख सकते हैं। तो देखिए दो तीन बार गुना के रूप में है तो इसको लिखेंगे दो का घात तीन, लेकिन देखिए दो सिंगल बच गया, इसका घात तीन नहीं हुआ, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि ये संख्या घन नहीं है, परिपूर्ण घन नहीं है, ठीक है।
फिर देखिए पच्चीस परिपूर्ण घन संख्या है कि नहीं है, तो देखिए पच्चीस को हम लिख सकते हैं पाँच गुना पाँच। तो देखिए ये पाँच का घात तीन इस रूप में ये नहीं है, ये है पाँच का वर्ग। और हमको क्या चाहिए, परिपूर्ण घन संख्या तभी कहलाती है जब उसका अभाज्य गुणनखंड करेंगे तो वो घन के रूप में होना चाहिए, तीन के रूप में होना चाहिए, ठीक है। तो पच्चीस का देखिए अभाज्य गुणनखंड पाँच गुना पाँच यानी कि पाँच का घात दो, ये वर्ग के रूप में है, तो ये परिपूर्ण घन संख्या नहीं है, ठीक है। फिर देखिए चौंसठ है, तो चौंसठ परिपूर्ण घन संख्या है कि नहीं, तो इसको पहले देखिए हम लिख सकते हैं चार गुना चार गुना चार, चार चक सोलह और सोलह को चार से गुना करेंगे तो चौंसठ हो जाएगा, यानी कि चार ये तीन बार गुना में है तो इसको घात हम तीन लिख देंगे। तो देखिए चार का घात तीन है, इसको हम इस रूप में लिख सकते हैं, यानी कि ये परिपूर्ण घन संख्याएं हैं, ठीक है। तो आप समझ गए कि परिपूर्ण घन संख्याएं कौन होती है और कौन नहीं होती है। अब अगला कॉन्सेप्ट देखिए, यहाँ पे हम नोट में लिखे हैं पहला कॉन्सेप्ट कि शून्य का घन शून्य होता है। ये क्या लिखे हैं इसको समझाते हैं। देखिए कह रहा है कि शून्य का घन शून्य होता है, तो कैसे शून्य होता है, तो देखिए शून्य का घन यानी कि शून्य को हम तीन बार गुना कर देंगे। इसका घन निकालने के लिए इस संख्या को हम तीन बार गुना कर देंगे तो जो गुणनफल आएगा वो घन हो जाएगा इस संख्या का। तो जीरो में आप जितना बार गुना कर दीजिए गुणनफल जीरो ही आएगा, यानी देखिए घन हुआ इस संख्या का, तो जीरो का घन जीरो होता है, ठीक है। तो वही लिखे हैं शून्य का घन शून्य होता है। अगला कॉन्सेप्ट देखिए, कहता है कि धन पूर्णांक का घन धन पूर्णांक होता है। इसको समझिए क्या कहता है इसे। कह रहा है कि कोई भी आप धन पूर्णांक ले लीजिए, जैसे जैसे देखिए दो, दो क्या है, एक धन पूर्णांक है, ठीक है, पॉजिटिव इंटीजर्स है। अब इसका घन निकालिए तो दो का घन यानी कि इस संख्या को तीन बार गुना कर देंगे तो गुणनफल कितना आएगा, दो दूनी का चार और चार दूनी का आठ। तो देखिए आठ घन है तो ये क्या है, तो धन पूर्णांक है। देखिए धन पूर्णांक आठ धन पूर्णांक है। फिर देखिए ऋण पूर्णांक का घन ऋण पूर्णांक होता है, उसको समझिए। कहता है कि ऋण पूर्णांक, तो आपको एक ऋण पूर्णांक लेना होगा। जैसे देखिए माइनस दो, माइनस दो क्या है, ऋण पूर्णांक है और इसका घन निकालना है। घन का मतलब हुआ कि इस संख्या को तीन बार गुना कर दीजिए इसी संख्या से। तो देखिए माइनस दो गुना माइनस दो गुना माइनस दो, तो माइनस को तीन बार गुना करिएगा तो माइनस होगा, ठीक है, दो दूनी का चार और चार दूनी का आठ। तो देखिए ऋण पूर्णांक है और इसका घन निकाले तो ऋण पूर्णांक आया, माइनस आठ क्या है, ऋण पूर्णांक है। तो यहाँ से हम देख रहे हैं कि अगर धन पूर्णांक है तो धन पूर्णांक का घन धन पूर्णांक होता है और ऋण पूर्णांक का घन ऋण पूर्णांक होता है, ठीक है।
तो ये दोनों समझ गए। अगला देखिए, यहाँ पे कहता है कि सम धन पूर्णांकों के घन सम होते हैं। यहाँ समझिए, कहता है कि सम एक धन पूर्णांक लीजिए, तो दो क्या है, दो सम संख्या है और धन पूर्णांक है, और इसका घन निकालिए तो दो का घन कितना होता है, आठ होता है। तो आठ भी क्या है, सम संख्या है। तो वही कह रहा है कि सम धन पूर्णांक का घन सम संख्या होता है, ठीक है, सम होते हैं। अगला कॉन्सेप्ट, विषम धन पूर्णांक। अगर विषम कोई धन पूर्णांक है और उसका आप घन निकालिएगा तो वो विषम होते हैं। यहाँ देखिए, पहले तो हमको एक विषम धन पूर्णांक लेना होगा, तो हम तीन लेते हैं उदाहरण के रूप में। तीन क्या है, विषम भी है और धन पूर्णांक है। अब इसका घन निकालिए, तो देखिए घन निकालने के लिए हम क्या करते हैं, जो संख्या दिया हुआ है उसको हम तीन बार गुना कर देते हैं, जो गुणनफल आएगा वो इसका घन कहलाता है। तो तीन तिया नौ, नौ तिया सत्ताईस, तो देखिए तीन का घन है सत्ताईस और सत्ताईस विषम है, तो वही यहाँ पे लिखे हैं कि विषम धन पूर्णांक के घन विषम होते हैं। तो ये जितना भी कॉन्सेप्ट लिखा हुआ है इसको आप समझ गए। अब यहाँ पे देखिए, ये कॉन्सेप्ट कहता है कि निम्नांकित सारणी में प्रथम बीस प्राकृत संख्याओं के घन दिए गए हैं जो कंठस्थ करने योग्य है। मतलब देखिए यहाँ पे हम एक से लेकर के और बीस तक जो प्राकृत संख्या है इसका घन हम यहाँ पे निकाल के लिख दिए हैं और आपको ये सब याद करना होगा, ठीक है, कि एक का घन एक होता है, दो का घन आठ होता है, तीन का घन सत्ताईस होता है, चार का घन चौंसठ होता है। तो कम से कम बीस तक आपको याद होना चाहिए, ठीक है, तब जा कर के आप सवाल को जल्दी जल्दी सॉल्व कर पाएंगे। जैसे देखिए ग्यारह है तो कोई पूछेगा आपसे कि बताइए ग्यारह का घन कितना होता है, तो अगर आपको ये नहीं पता है तो आप क्या करिएगा, वहाँ पर आप निकालने लगिएगा ग्यारह का घन ग्यारह गुना ग्यारह गुना ग्यारह, इसको आप तीन बार गुना करिएगा तो जब गुणनफल आएगा तो बोलिएगा कि इसका घन इतना होता है। तो अगर आपको पता है, अगर इसको आप याद कर लिए हैं तो डायरेक्ट बता दीजिएगा कि ग्यारह का घन तेरह सौ इकतीस होता है। तो कम से कम आपको एक से लेकर के बीस तक ये दिया हुआ है, इसको हर हाल में याद कर लीजिए कि एक का घन एक होता है, दो का घन आठ होता है, तीन का घन सत्ताईस होता है, चार का घन चौंसठ होता है, पाँच का घन एक सौ पच्चीस होता है, छः का घन दो सौ सोलह होता है। तो ये सब आपको याद होना चाहिए, ठीक है। तो ये सब कॉन्सेप्ट थे। अब एक्सरसाइज में जो भी सवाल दिया हुआ है उसको हम लोग सॉल्व करेंगे, ठीक है।